दोस्तों आज हम देखेंगे कि Facebook Ads कैसे useful हो सकता है हम जैसे exporter के लिए दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि Facebook Ads से आप direct अपने containers के लिए buyer नहीं डून सकते majority of products में जैसे for example आपका products onions है तो you cannot expect कि आपको onion का पूरा container का demand Facebook Ads से आएगा Facebook Ads advertisement है वो useful उन लोगों के लिए जादा है जो foreign countries में अपने products local level पे sale करना चाहते हैं फिर बहुत चोटे quantity में supply करना चाहते हैं बाई courier और या बाई air आयाटा mode छोटा shipment डूर टू डूर marketing बहुत effective होता है लेकिन जब हम foreign country में जाते हैं तो हम ऐसे salesman को hire नहीं कर सकते जो घर घर में जाके या दुकान दुकान में जाके हमारी products को market कर पाए बहुत सार ऐसे लोग है जिनका foreign में setup है या friend है relative है और foreign country में सस्ता warehouse भी रख सकते हैं जहाँ पर हमारे products store किये जाए लेकिन आगे कैसे बेचे तो यह facebook ad exporter के लिए जादा useful उस areas में है जहाँ पे foreign country में local level products का cutting हो सकते हैं cutting मतलब selling यह हो सकता है effectively facebook ad से अब यह करना कैसे हैं और इसका मैं practical आपको example भी बता देता हूँ फिर हम यह शुरू करते हैं एक client था मेरा और उनके sister थे उस्टलिया में पर्थ रीजिन में उनके sister थे और उनके sister ने कहा कि देखियां यहाँ पर मैं इतना कुछ business नहीं कर सकती क्योंकि मैं नहीं जानती कहाँ पर क्या products देनी है मुझे awareness नहीं है यह अक्सर दोस्तों आपके साथ भी होता होगा आपके अगर foreign country में friend group circle है तो उनको यही समस्या होता होगा कि आपसे इतना माल लेके वो further बेचेंगे कहाँ तो हमको उस वक्त mango export करना था उस वक्त mango का अच्छा खासा हो रहा था covid का situation का पहले की बात कर रहा हूं मैं तो उस वक्त there was a demand यह हम जानते थे कि वहाँ पर Australia में वो पर्थ रीजन में थे काफी Indian लोग रहते हैं तो there was a huge demand लेकिन अभी उनके sister को यह पता नहीं था तो हमने सिर्फ उनको ऐसा कहा कि आप अपने area पे facebook ad run कर दीजिए बले आपके पास अभी stock नहीं है लेकिन अभी आप ऐसा facebook ad को run कर दो कि जैसे आपके पास available है mangoes और उन्होंने एक अच्छा display banner create किया जैसे mangoes available है आप हमसे approach कर सकते हो खरीदने के लिए केसर mango वगेरा डाल दिया उसमें और facebook का ad run कर दिया वो facebook का ad देखते ही काफी सारे लोगों के सामने calls आने शुरू हो गए local level पे क्योंकि facebook ad regional level पे चला गया था तो काफी सारे approach करने लगे लोग और तब उनके sister को strike हुआ कि अरे ये तो इसकी तो काफी अच्छी demand है ये products अगर हमारे पास होगा तो हम अच्छा sell कर सकते हैं वक्त रख दिया था 45 AUD पर box एक box तीन किलो का आता है तो दोस्तो ये बहुत effective है अगर आपका foreign में setup है या आप foreign में setup किये है या करना चाहते हैं लेकिन आपको local level पे marketing कैसे करोगे अपना products जो है क्योंकि कभी-कभी क्या होता है दोस्तो foreign country में जब आप whole selling में product दे देते हो तो whole selling में दिक्कत क्या है कि कभी-कभी आपसे शुरू नए हो तो आपसे credit में मांग लेता है और foreign country में आपने credit में mile दिया तो बहुत ही मुश्किल है फिर वहाँ से recover करना इसे बैतर ये है कि foreign country में आपने setup डाला है या डालने वाले हो या आपका friend है, group है तो कोशिश ये करो कि जो product का consumer है, right, customer की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं consumer की बात करो, जो product को consume करता है वहाँ तक आप पहुच जाओ, अगर ये आपका system बन गया ना, तो आपको long term तक business में कोई उखाड नहीं सकेगा, right और आपकी जीत होती रहेगी business में, चाहे भले आप product change भी करो based on the season, लेकिन आपकी system जो है, आपका धाचा जो है, वो perfect होना चाहिए तो चलो, बिना time waste किये, Facebook ads के बारे में आज चर्चा करते हैं, कि किस तरीके से हम Facebook ads को place कर, रन कर सकते हैं अब इसके बारे में दोस्तों मैंने already discussion board दाल दिया है, export import guru के website में, अब facebook ads के देने के लिए, आपको facebook ads में जाना होगा, या फिर आप google search कर सकते हो, facebook ads, वहाँ पर देखिए, ये image में आपको दिखा रहा हूँ, उनके portal का, उसमें first जो है, वो main navigation menu है, फिर जो second two आपको दिख दे रहा है, वो है create new ad campaign, तीसरा है account overview, चौथा है campaign view, पांचमा है ad setup view, six भी एक तरीका का setup है, seven column है, eight campaign breakdown है, nine reporting है, reporting and editing, 10 जो है, वो campaign result है, और 11 है total ad spend, अब यहाँ पर जो आपको green वाला भिखरा है, number two, वहाँ पर आपको click करना है, create ad, या फिर आप जो है, उपर main navigation menu के उपर जो है, वहाँ पर आप click कर सकते हो, जो ad manager है, वहाँ पर ad manager में भी आप click कर सकते हो, further जो है, आप यह green जब click करोगे, create, तब आपकी advertisement create होगी, इसमें, तो सबसे पहले आपका step आएगा, कि you need to select the campaign objective, आपका objective क्या है, चैसे brand awareness है, local awareness आपको करना है उस area में, आपको engagement चाहिए, अगर आपका application है, तो app install चाहिए, video view, video डाला है, तो video view ज़ादा करना है, यह सब में से आपको appropriate आपकी product के अनुसार आप choose कर ले, अब शुरूत engagement से कर सकते हैं, engagement का मदलब यह है कि आपकी जो post आप डालोगे, जिसमें आपकी website link होगी, यह आपका contact होगा, आपका photograph होगा, products का, उसको जादा से जादा लोग like करेंगे और share करेंगे, ऐसा Facebook का automated प्रयास होगा, यह एक तरीके का engagement होता है, ताकि जादा से जादा उस post के साथ लोग react करें, क्योंकि जितना जादा likes बढ़ेगा, जितना जादा उसमें comment बढ़ेगा, उतना ही वो जादा popular होता रहेगा, उतना ही जादा लोग उसमें विश्वाश करेंगे, और further purchase कर सकते हैं, यह engagement initial face के लिए अच्छा है, जिस location में आप add देना चाहते हैं, आप वो location select कर सकते हैं, Facebook एक आपको roughly estimate बताएगा, कि तकरीमन इतने लोगों तक आपका ads पहुचेगा, आप एकदम specific audience भी बता सकते हैं, जैसे man है, woman है, आप कुछ categories भी choose कर सकते हैं, इसमें further, advanced level पे आप कुछ accounts के भी references ले सकते हैं, कि यह यह लोगों को यह यह चीज़ पसंद हो, या इस तरीका कुछ type करे, या यह keyword लिखे, तो हमारी ads आए, इसमें आप थोड़ा work करोगे, तो आपको पता चलेगा, आप appropriate format अपना चूज़ कर सकते हो, advertisement का, आपको appropriate अपना format चूज़ करना होगा, advertisement का, depends कि आपके image कितने हैं, और videos कितने डाले हैं, एक post में, अगर single image या video है, तो आपके लिए, एक individual single mode ही ठीक रहेगा, multiple image है, तो collage mode भी आप चूज़ कर सकते हो, तो यह एक बार आपको check कर लेना है, फिर further settings में, आपको यहाँ पर device जो है, वो all रखना है, वो by default all ही आएगा, ताकि क्या है कि, सारे device में आपका advertisement flash हो सके, फिर कहां कहां पर placement होगा, यह भी आप चूज़ कर सकते हैं, जैसे feeds है, stories है, in stream, या message, आपका यहाँ पर कोई भी जगा पर advertisement flash हो सकता है, Facebook आपसे ज़रूर पुछेगा, कि Facebook आपको charge कैसे करें, कि आपको per impression के cost आप देना चाहोगे, या per page like के आप cost देना चाहोगे, या आप अपने इसाप से choose कर सकते हो दोस्तों, impressions का, per impressions का cost डाउन होता है, और page like का cost पर page like का cost ज़ादा होता है, लेकिन यह strategy आपको देखना और अगर आप यहाँ पर standard mode choose करते हो, तो normally add चलेगा, अगर आपको कोई short time में आपको add budget spend कर देना है, तो इस तरीका भी mode आप choose कर सकते है, accelerated mode, अब दोस्तों सबसे main मुद्धे में आते हैं, कि Facebook में हमको कितना budget spend करना पड़ेगा, तो यहाँ पर लाइक के लिए शुरूवा ताकि क्या है कि एक proper way में आपका advertisement run हो पाए, इसको आपको smoothly check करना होगा, कि मुझे कैसा यह work करके दे रहा है, आप cost per click mode में भी जा सकते हो, कि per click के इसाब से भी आप rupees दे सकते हो, आपको यह देखिए दोस्तों, यह मैं आपको video बता रहा हूँ, मैं आपको video के माधियम से स दिखा रहा हूँ, लेकिन मैं आपको practically बात करूँ, तो एक बर आप use करोगे तो ही यह चीज आएगा, बिना आप use करो, क्योंकि इसमें आपकी mistake होगा, कुछ आपके पैसे जाएंगे, लेकिन कुछ सीखने को मिलेगा, यह trial or error से ही आपको यह आने वाला है, क्योंकि मैं हमे इसको सीख सकोगे, मैंने दो डीटेल्ड में आर्टिकल दिये हैं, मेरी export import की guru की website में, मैंने discussion board में यह चीज डाला हुआ है, तो आप यूट्यूब description देखोगे, वहाँ पर आपको link मिलेगा, उसमें click करो, तो मैंने दो पार्ट में Facebook को में add कैसे देना है, उसके step by step, डीट में चीज दी गई है, तो उम्मीद है दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा, दोस्तों आपकी जो कोई भी doubt or queries है, Facebook को add creation को लेके, वहाँ कृपिया मुझे WhatsApp कर दीजिएगा, मैं आपको, I will try my best to help you, thank you.